हेलो गाइस, जब आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को ओपन करते हैं और इंस्टाग्राम अकाउंट को ओपन करने के बाद जब आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट की सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखने को मिल जाता है seved login information. आप इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखने को मिल जाता है सेवेड लॉगिन, और यहाँ पर आपको एक इनेबल या डिसइनेबल का ऑप्शन शो हो जाता है। तो आपको नहीं पता कि इस ऑप्शन का यूज कैसे किया जाता है और इस ऑप्शन को यूज करने से आपको क्या-क्या बेनिफिट होता है। तो अगर आप seved login information के ऑप्शन को यूज करना चाहते हैं या इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहना। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे नॉलेजफुल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो उसके लिए पहले आपको अपना इंस्टाग्राम ओपन कर लेना है। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। तो आपको नीचे की ओर देखना है, यहाँ पर आपकी प्रोफाइल की फोटो शो हो जाएगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऊपर की ओर देखना है, यहाँ पर आपको थ्री डॉट दिखाई दे जाएंगे, आपको इन पर क्लिक करना है। इन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा तीसरे नंबर पर saved information, login information. आपको यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन दिखने को मिल जाता है सेव्ड लॉगिन। इसका मतलब ये होता है कि अगर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉगिन या लॉग आउट करते हैं, जब आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉग आउट करते हैं, एक अकाउंट को लॉग आउट करके दूसरे अकाउंट को लॉगिन करते हैं, तो वहाँ पर आपका पासवर्ड मांगता है। जिस अकाउंट को आप लॉगिन करना चाहते हैं उसका पासवर्ड डालते हैं, तब आपका अकाउंट लॉगिन होता है। अगर आप इस ऑप्शन को इनेबल कर देते हैं तो आपका जो अकाउंट है वो अकाउंट आपका डायरेक्ट लॉगिन हो जाएगा, आपको पासवर्ड डालना नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो आपका पासवर्ड वो सेव हो जाएगा। आपके अकाउंट की प्रोफाइल पिक्चर दिखाएगा, वहाँ पर आपके जितने भी अकाउंट होंगे और वहाँ से आप अपने जिस भी अकाउंट को लॉगिन करना चाहते हैं लॉगिन कर सकते हैं। तो अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे नॉलेजफुल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। और ये वाला ऑप्शन आपको इनेबल रखना है, इससे अगर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड भूल भी जाते हैं फिर भी आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को लॉगिन या लॉग आउट कर सकते हैं।